तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा है करेंट इंडक्टर वहरी वीड टाइम टी एक अडिंग टू यहां सबरी है वीच फॉल्विंग बोल्टेज टाइम के रिस्पेक्ट में अब देखो करेंट इन इंडक्टर एक कोई अगर अ बोल्टेज है वह टाइम के रिस्पेक्ट में कैसे फलक्ट्वेट करेगा तो इसके एक रॉस जो बोल्टेज भी एक किसी भी इंस्टेंड मैं लिख सकता हूं आईओ कि आपको पार्मूला याद होगा बोल्टेज बोल्टेज ग्रॉस दे इंडक्टर इसकोल टो माइनस ए यह टीटा तो डी आई ओवर डी टी इस एकल तो डी वैलू अप टीटा स्लोप गाया है ठीक है न तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर मुझे बोल्टेज और टाइम में अगर मजे बोल्टेज को देखना है कि कैसे वहरी करा टाइम के रिस्पेक्ट में तो जैसे जैसे बोल् यहां से लेके यहां तक ठीक न इस पॉइंट का मैं नाम दे देता हूं पॉइंट ए से पॉइंट बी तक देखोगे पॉइंट ए टुबी पॉइंट यह तूबी जो स्लोप है 10 टीटा तैन टीटा स्लोप डैट इज डी आई ओवर डी ती यह वैलू पोजेटिव है क्यों कि थीटा is less than 90 तो थीटा अगर 90 से कम है तो तो तेन थीटा की सारी वेलू पोजेटीव होती तो और ये पोजेटीव के साथ साथ ये स्टेट लाइन है तो स्लोप क्या कॉंस्टेंट है थीटा कॉंस्टेंट तो जो बोल्टेज आ रहेगा माइनस एल और डी आई ओबर डीट एक constant से multiply करोगे तो negative एक constant generate हो जाएगा ठीक ना तो A से B तक तुम देखोगे A से B तक तो voltage negative रहेगा और constant रहेगा अगर time से plot बनाएगे तो अब बात करते हैं यहां पर दूसरे दूसरा यहां से देखो यह point में यह वाली line अगर इस line के cross देखोगे तो इसको मैं C मान लेता हूँ तो B से C तक देखो तो अगर B से C तक देखोगे यहां B to C B से C तक slope देखोगे तो slope क्या होता यह इस angle X axis के साथ यह वाला angle slope जो की theta is greater than 90 90 से अधी का theta तो slope negative है तो यहां से 10 theta की value है 10 theta that is यहां से di over dt that is negative है तो यहां से जो voltage रखोगे voltage यहां से B to C जो रखोगे तो minus L और यहां से di over dt जो slope है वो negative है तो एक यह negative है एक negative यह तो plus L और कुछ constant यहां से generate हो जाएगा ठीक ना तो यह जो value है पुछ negative constant और यहां से positive constant तो अगर मैं graph बनाता हूँ यहां से time के respect में अगर मैं plot यहां से generate करता हूँ तो time के respect में अगर मैं voltage का fluctuation यहां से देखता हूँ तो minus B तो कुछ graph ऐसा आएगा अपना दूसरे color से मैं बनाता हूँ अपको feel आएगा तो negative और constant यहां फिर उसके बाद यहां से तुम्हें मिलेगा positive और PLUS constant तो positive और PLUS constant ऐसा graph आएगा तो अब अगर option देखोगे तो यह तो सही नहीं है यह तो सही नहीं है यह तो सहीalom है इसमें voltage constantly increase होरहा इसमें गोरहा और इसमें fluctuate होरहा है लेकिन यह जो graph है यह भी इसे से मैच नहीं करा मेगनिचूड में अगर देखोगे मेगनिचूड में क्योंकि यहाँ भी निगेटिव लिया है तो यह ग्राप मतलब कहने को तो नो नापदीज सही है पर लगवग लगवग यहाँ डी सही आप्सन कर सकते हैं मतलब more precise अगर अच्छ बात करोगे तो नो नापदीज